हेलो दोस्तों, न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो आइए हम आपको किशमिश किस तरह और कौन कौन बीमारियों में खाना है, कितना खाना है, और मैं आपको बताने जा रही हूँ इस वीडियो में। आप अवश्य देखिए, मैं किशमिश खाने का रेसिपी आपको किशमिश खाने का उपाय बता रही हूँ कि आपको कैसे खाना है किशमिश और इनको खाने से आपको क्या क्या फ़ायदे हैं दोस्तों। तो ये देखिए हमारे किशमिश हैं, आपको ये किशमिश तो आपको मार्केट में एकदम आसान तरीका से मिल जाएगी। आप कहीं भी खोजे खोजिएगा तो ये मिल जाएंगे दोस्तों, क्योंकि ये किशमिश बहुत ही फ़ायदेमंद है। और इसको आपको किस तरह से बनाया जाता है वो भी मैं आपको, अभी तो गर्मी शुरुआत हो चुकी है, इससे आपको मार्केट में अंगूर मिलेगी, तो अंगूर को आप इस तरह से उबाल कर आप सुखाते हो तो ये किशमिश आपको घर पे ऑलरेडी तैयार हो मिलेगी, क्योंकि ये किशमिश बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तो आजकल देखते हो दोस्तों, लोग किशमिश को बहुत बड़ा ही चाव से खाने लगे हैं, क्योंकि आजकल तीस से पैंतीस उम्र होने लगती है तो लोग को हपनी का बीमारी हो जाता है, वो हपने लगती हैं, वो सीढ़ियाँ से उतरने चढ़ने से लाचार हो जाती है। तो ये यदि आप किशमिश खाते हो तो इससे आपको शरीर के अंदर बॉडी को बहुत फिट रखती है और ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तो आप इस तरह से मैं आपको दिखाते हैं कि ये किशमिश कितना मीठा होता है, लेकिन इसका दांत खराब होने से ये बल्कि दांत और मसूड़ों को खराब होने से ये बचाता है। इसमें पाए जाने वाले इस है इसमें तो वो आपको केमिकल जो तत्व मिलते हैं वो दांत को कैविटी की रक्षा करती है और मुंह में पाए जाने वाले नुकसानदेह बैक्टीरिया को नष्ट करती है। तो इससे आप इसको नष्ट करने में सहायक होती है। ये किशमिश बहुत ही फायदेमंद चीज़ है। और ये किशमिश जो है ये फाइबर बहुत में होता है। सूखने के दौरान इसमें फाइबर सिकुड़ जाते हैं, लेकिन पेट में जाकर वापस अपने स्वरूप में आ जाते हैं। ये घुलनशील है और घुल घुलनशील है, दोनों प्रकार का ये फाइबर इसमें इस पर इसमें पाए जाते हैं। इस फाइबर के कारण यह कब्ज से भी बचाव है और दस्त में भी लाभदायक होती है दोस्तों। ये किशमिश खाने से आपको तो इससे आपको पेटों की आंतों की सफाई हो जाती है। इसमें भोजन के पो, पोषण तत्व का आपको अब पोषण सही तरीके से ये हो जाता है। इसमें बहुत कारण से भूख अच्छी लगती है और इससे पाचन शक्ति मजबूत होती है दोस्तों, तथा यह स्वास्थ्य बना रहता है। इसको खाने से आपको बहुत सारे फायदे हैं। तो आप इस किशमिश को अपने घर पर लाइए और बच्चों को भी दीजिए, क्योंकि ये किशमिश में बहुत सारे विटामिन उपलब्ध।
दोस्तों, जिसको ब्लड प्रेशर का ये शिकायत है तो आप इस किशमिश को यदि आप रोज खाती हो एक चम्मच तो आपका ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल में रखती है। इससे किशमिश में पाए जाने वाले पोटेशियम के कारण इसमें नियमित उपयोग से ब्लड प्रेशर को कम करता है। पोटेशियम हार्ट के लिए भी बहुत लाभदायक होता है और ये कोशिका शरीर के टिश्यू तथा अन्य अंगों के सही तरीके के कार्य करने में सहायक करता है दोस्त। तो दोस्तों, इस डबल फायदे डबल फ़ायदा हो सकता है। आपको किशमिश को भिंगाकर खाए तो आप अपने अपने दाने चार से आठ किशमिश को एक गिलास पानी में रात भर भिंगा कर रख दे। उसके बाद सुबह उठकर खाली पेट आप खा ले और उनके पानी पिए तो ये आपको शरीर के अंदर बहुत सारे फायदे करेंगे, क्योंकि उनका पा, पानी भी फ़ायदा है और ये किशमिश भी फ़ायदे हैं। तो आप इस किशमिश को बस खाएँ दोस्तों, अपने घर पर लाएँ और इसको यूज़ करें। और यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, सब्सक्राइब कर देना, घंटी को अवश्य दबाएँ दोस्तों। Bye bye.